Hello students, welcome to Little Zoologist. इस lecture में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं CLASS-9 SCIENCE का chapter number 4, structure of atom. Specifically कहूं तो मैं इस lecture में आपको पढ़ाऊंगा Atom के बारे में। ऑल्दो आपने Atom के बारे में प्रीवियस चैप्टर में भी पढ़ा था, बट वहां पे ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ाया था। एनसीईआरटी से आपने पढ़ा होगा ना, आपको पता है कुछ डिटेल में इतना नहीं था, बस ऊपर ऊपर से बता दिया, अच्छा ये Atom होता है, डाल्टन अंकल ने बताया, रिलेशनशिप बता दी, उसका नाम तक नहीं बताया इन लोगों ने। जबकि मैंने अपने lecture में आपको काफ़ी डिटेल में पढ़ा दिया था। चिंता मत करो, इस पूरे चैप्टर में जितना डिटेल में हो सकता है उतना पढ़ाऊंगा कि आपसे एक भी क्वेश्चन ना छूटे आपके लेवल पे, एंड एक्स्ट्रा तो आपको पढ़ना ही है। ठीक है बच्चों, ये काम करना है। एंड कंसेप्ट तो क्लियर करके चलना ही है हमें। बाकी अगर आप Little Zoologist चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, वो तो कर ही देना, एंड शेयर कर देना। अगर तुम्हें वीडियोस अच्छी लगती है, समझ में आता है तो वीडियो को शेयर कर देना। एंड बाकी आने वाली वीडियो को देखते रहना एंड प्रीवियस वीडियो को भी देख लेना, समझ आ रही है तो ये काम कर लेना। एंड जो पुराने बच्चे हो, देखो तुम वीडियो को लाइक नहीं करते हो, तुम देख के हो, देखते हो ठीक है, लेकिन लाइक क्यों नहीं करते भाई? लाइक कर दिया करो, ये काम करना पड़ता है। वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, हर जगह कर दो, फैला दो आग की तरह, ये काम करने, ठीक है। एंड बाकी वीडियो को दो बार देखना है, नोट्स बनाने हैं, जो भी क्वेश्चन है वो आपको पूछना है, कैसे पूछना है तुम्हें पता ही है, ठीक है, तो वो ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है। सबकी लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अपने क्लास का ग्रुप ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम पे जो है, उसे जरूर से ज्वाइन कर लेना। डिस्कशन चलता रहता है हमारा, बच्चे क्वेश्चन पूछते हैं मैं आंसर दे देता हूँ, तो कर लेना, तुम्हारे भले के लिए ही है। चलो हम डिस्कस कर लेते हैं Atom के बारे में। Atom की शुरुआत कहाँ से होती है, बिल्कुल शुरू से करते हैं, सुपरफिशियल लेवल से, फर्स्ट चैप्टर से। फर्स्ट चैप्टर ऑल दो आपके सिलेबस से हट चुका है, लेकिन थोड़ा सा बताऊंगा मैं। देखो मैटर क्या होता है, अगर आपने फर्स्ट चैप्टर पढ़ा है तो अच्छी बात है, नहीं पढ़ा है तो कोई बात नहीं, मैं बता देता हूँ। उसकी वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, देख लेना मन करे तो। बाकी Atom के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो पहले आ चुकी है, तो उसकी लिंक आपको आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हो, ठीक है। बाकी लिंक डिस्क्रिप्शन में उसकी भी रहेगी, तो देख लेना, तुम्हारी इच्छा है, क्योंकि उसमें मैंने काफ़ी डिटेल में पढ़ा दिया था Atom के बारे में, तो देख लेना। मैटर क्या होता है? Anything that has mass and occupy some space is called matter. कोई भी चीज़ जिसमें मास हो एंड थोड़ी जगह घेरे उसको हम मैटर बोलेंगे। जैसे कि कोई गैस हो गई, जो भी तुम चीज़ देख रहे हो वो मैटर है, ठीक है। मैटर किन से मिलकर बना है? मैटर मिलके बना है पार्टिकल से। किन से मिलकर बना है? पार्टिकल से। अब वो पार्टिकल्स एक्चुअली में है क्या? देखो पार्टिकल्स एक्चुअली में कुछ और नहीं, Atom और मॉलिक्यूल है। मॉलिक्यूल भी किन से मिलकर बने? Atom से। तो हम बोल सकते हैं कि वो पार्टिकल कुछ और नहीं, Atom ही है। तो जो मैटर किससे मिलकर बना है? वो Atom से मिलकर बना है, ये समझ आ गया, ठीक है। मैटर की तीन स्टेजेस होती हैं, सॉरी तीन स्टेट्स होती हैं, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस, ठीक है। सॉलिड में क्या होता है, जो मैटर के पार्टिकल्स होते हैं, अब मैं Atom बोलूंगा, Atom जो होते हैं बिल्कुल पास पास, बिल्कुल चिपके चिपके होते हैं, अरे जैसे सर्दियों में तुम लोग चिपक रहे हो वैसे। वहीं लिक्विड के केस में क्या होगा, थोड़ा दूर दूर हो जाएंगे।
भाई थोड़ी गर्मी आने लग गई, दूर होने लग गए, एंड बहुत ज़्यादा गर्मी आ गई तो फिर वो गैसेस स्टेट हो गई, ऐसा होता है, ठीक है। तो शुरुआत यहाँ से हुई मैटर से, हम आ गए एटम पे, ठीक है। अब देखो ये मैंने सर्कुलर शेप ही क्यों बनाई, मैं रेक्टेंगुलर भी बना सकता था, समझाता हूँ। देखो बच्चों टू डी में हम बोलेंगे सर्कुलर एंड थ्री डी में बोलेंगे स्फेरिकल शेप, है ना। थ्री डी में स्फेरिकल शेप हो जाएगी। ये सब आप पढ़ोगे, मैथ्स में पढ़ोगे, आगे आएगा चैप्टर, पढ़ लेना। मुझे याद नहीं आपके लेवल पे है या टेंथ लेवल पे, देख लेना। मोस्ट प्रोबेबली स्फेरिकल शेप आपके लेवल पे ही है। तो बच्चों क्या है कि कोई भी चीज़, कोई भी चीज़ जब हम उसे बहुत ज़्यादा दूर से देखते हैं, अब एटम तो बहुत छोटा है, हम देख नहीं सकते ना, तो मैं कह सकता हूँ एटम मेरे से बहुत ज़्यादा दूर है। जब मैं बहुत दूर से देखूंगा ना तो मेरे को कोई भी चीज़ वो दिखेगी स्फेरिकल शेप। क्या दिखेगी? स्फेरिकल, ठीक है। एक तो ये हो गया। तो एटम को एज्यूम किया जाता है, एटम की जो शेप एज्यूम की जाती है वो की जाती है स्फेरिकल शेप, ठीक है। थ्री डी में सबसे छोटी चीज़ स्फेरिकल दिखेगी हमें, एंड सबसे कम वॉल्यूम स्फेयर का होता है, सबसे कम जगह स्फेयर घेरता है, तो इसीलिए स्फेरिकल शेप हम एज्यूम करके चलते हैं, ठीक है। दूसरा जो मेरा सपोर्टिंग आर्ग्यूमेंट है कि एटम की जो शेप है वो स्फेरिकल है, वो इस वजह से है कि एक माइक्रोस्कोप होती है जिसे हम बोलते हैं S T M. S T M में हम देख सकते हैं। अब देखो ऐसा तो है नहीं कि बिल्कुल थ्री डी शेप दिखेगी एटम की, नहीं, फोटोकॉपी देखिए कुछ उस टाइप की हमें देखने को मिलती है, लेकिन हमें पता चल जाता है अच्छा ऐसा होता है थ्री डी में ऐसा दिखेगा। देखो एस टी एम की फुल फॉर्म है स्कैनिंग, क्या बच्चों? Scanning, T for tunnelling, T for tunnelling and M for microscope. Scanning tunnelling microscope नाम है एस टी एम का, ये फुल फॉर्म है। इसमें हम विजुअलाइज करते हैं एटम को, हम नहीं जो साइंटिस्ट हैं वो करते हैं। इसके बाद एक और माइक्रोस्कोप है जिसे हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप। बेसिकली ये जो स्कैनिंग टनलिंग माइक्रोस्कोप है ना, ये इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप ही है, बस नाम डिफरेंट है, काम के ऊपर है ना इसीलिए, ठीक है। समझ आया इतना कि नहीं आया? आ गया होगा, ठीक है। तो आपको आई होप समझ आ गया होगा एटम की शेप हमने स्फेरिकल क्यों बोली, क्योंकि देखो थ्री डी में हमें सबसे छोटी चीज भाई स्फेरिकल शेप ही दिखती है। अच्छा एक चीज और बताता हूँ, आप आगे पढ़ोगे एक टर्म जिसे हम बोलते हैं पॉइंट ऑब्जेक्ट। क्या? पॉइंट ऑब्जेक्ट। अब मैं बताता हूँ होता क्या है पॉइंट ऑब्जेक्ट का मतलब, आगे पढ़ोगे लेकिन आपको पता होना चाहिए। जैसे मैंने ये करा, ये पॉइंट आ गया ना, अब पॉइंट को अगर आप देखो ये स्फेरिकल शेप नहीं है इसकी, अरे ये ढंग से नहीं बना, दिल पे मत लो, लेकिन अगर तुम, तुम बिल्कुल वैसे टच करोगे पॉइंट बिल्कुल स्फेरिकल शेप नहीं आएगी, सर्कुलर शेप नहीं आएगी। पॉइंट ऑब्जेक्ट होते क्या है, जब आप बहुत ज़्यादा डिस्टेंस पे किसी चीज़ को देखते हो, मतलब कंपैरिजन बहुत ज़्यादा बड़ा है कि एक चीज़ बहुत ज़्यादा बड़ी लगे, एक चीज़ बहुत ज़्यादा छोटी, इतनी छोटी कि हम उसे कंपेयर कर लें पॉइंट से, तो उसे हम बोलते हैं पॉइंट ऑब्जेक्ट। मान लो मैं अगर कंपेयर करूं एक चींटी को और अर्थ को, तो तुम कहोगे कि भाई जो चींटी है वो है point object as compare to earth, है ना, ऐसा होता है। वहीं अगर मैं सन को एंड अर्थ को कंपेयर करूं तो मैं बोलूंगा जो अर्थ है सन के कंपैरिजन में पॉइंट ऑब्जेक्ट है। समझ आया नहीं आया पॉइंट ऑब्जेक्ट क्या है? ऑल्दो इसका यूज फिजिक्स में होगा, लेकिन यहां भी मैंने आपको बता दिया। एटम की शेप समझ आई नहीं आई? आ गई होगी। चलो अब भाई इसकी कुछ शेप है, जैसे मान लो सर्कल है तो सर्कल का एक सेंटर होगा, उसका कुछ रेडियस होगा, होगा नहीं होगा? वैसे ही स्फीयर का भी कुछ रेडियस होता है। अब वो रेडियस डिपेंड करेगा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पर। किस पे? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पर। जितने इलेक्ट्रॉन उतना ज्यादा बड़ा रेडियस, है ना, उतना ज्यादा बड़ा रेडियस होगा। कैसे होगा मैं बताऊंगा। तो कुछ वॉल्यूम भी होगा स्फीयर का, एंड जो स्फीयर का वॉल्यूम होगा वही एटम का वॉल्यूम होगा। क्या होगा वॉल्यूम? वो होगा four by three pi r cube, ठीक है, four by three pi r की क्यूब। ये एक स्फीयर का वॉल्यूम होता है, वही एक एटम का होगा, क्योंकि हमने एज्यूम करी है एटम की जो शेप वो स्फेरिकल है। अब हर एलिमेंट के एटम का जो वॉल्यूम है वो डिपेंड करेगा उसके रेडियस पे। देखो जैसे हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन होता है, होता ही नहीं होता, मैंने आपको प्रीवियस चैप्टर के lecture में बताया था। एक इलेक्ट्रॉन होता है तो ज्यादा जगह नहीं घेरेगा वो, तो उसका जो रेडियस होगा वो कम, तो ऑब्वियस सी बात है वॉल्यूम कम होगा as compare to oxygen. Oxygen में ज्यादा इलेक्ट्रॉन है हाइड्रोजन के मुकाबले, तो उसका वॉल्यूम ज्यादा होगा। समझ आया नहीं आया? आ गया, ठीक है। अब मैं आपको एक डेफिनेशन बताता हूं जो आपने थोड़ी पहले पढ़ी थी लेकिन थोड़ा डिफरेंट वे में। An atom is the smallest unit of matter. लिखो जो मैं बोल रहा हूं, an atom is the smallest unit of matter that forms chemical element. एक एटम किसी भी मैटर की सबसे छोटी यूनिट है जो केमिकल एलिमेंट बनाते हैं। अब आपको पता है ना, जो एलिमेंट होते हैं वो एटम से मिलकर बने होते हैं, एंड एटम क्या एक जैसे, सारे जो एटम होंगे एक एलिमेंट के एक जैसे होंगे, बिल्कुल सेम शेप के, शेप तो सबकी सर्कुलर ही है, सब में जो रेडियस होगा सबका सेम होगा, तभी तो वो एलिमेंट है क्योंकि वो प्योर है। समझ आया नहीं आया? ठीक है। अब बच्चों आपने प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा था कि chemical formula कुछ होता है, तो होता क्या है कि जब भी एटम कंबाइन करेंगे, एटम कंबाइन करेंगे क्यों? क्योंकि भाई उन्हें स्टेबल होना है। मैंने आपको बताया था एटम को स्टेबल होना है, क्योंकि देखो हर किसी के पास पैसा एक जैसा नहीं होता। अब अच्छा एक बात ध्यान रखना, एटम में जो करेंसी है ना वो है इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन का ही शेयर होगा, आदान प्रदान होगा, प्रोटॉन न्यूट्रॉन से इतना कोई मतलब नहीं होगा, वो कांस्टेंट ही रहेंगे। ऑब्वियस सी बात है वो बाहर ही नहीं निकलेंगे क्योंकि सेंटर में होते हैं वो, तो ये इतना ही रहेंगे, है ना।
मैं आपको आगे बताऊंगा जब इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन के बारे में पढ़ाऊंगा ना, तब बताऊंगा कि कैसे क्या होता है। तो इलेक्ट्रॉन करेंसी है एक एटम की, ये कम ज़्यादा होते रहते हैं, है ना। तो देखो हर एलिमेंट ना स्टेबल नहीं होता, हर एटम स्टेबल नहीं होता, कुछ होते हैं कुछ नहीं होते। जैसे हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन पे बताया मैंने एक इलेक्ट्रॉन है, है ना। अब भाई फर्स्ट शेल होती है, जो फर्स्ट ऑर्बिट होते हैं उसमें मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, हमें मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन पूरे करने होते हैं। तो ऑब्वियसली बात है एक इलेक्ट्रॉन की कमी ये क्या करेगा, कहीं से एक इलेक्ट्रॉन लेगा या देगा। अब लेने देने की जब बात आएगी ना, तो यहाँ पे क्या होगा, ये कॉम्बिनेशन करेगा, दूसरे एटम से जुड़ेगा, तभी तो H2 हमें देखने को मिलती है, क्योंकि दो हाइड्रोजन एक साथ कंबाइन कर रहे हैं, रिलेशनशिप में आ रहे हैं, जिसे हम बोलते हैं कोवेलेंट बॉन्ड, है ना। कोवेलेंट बॉन्ड बना रहे हैं ये, ठीक है। कोवेलेंट बॉन्ड का मतलब है को मतलब सह संयोजी, मतलब वैलेंसी, जो दोनों क्या है एक शेयर कर रहे हैं, यहाँ पे शेयरिंग हो रही है H के ऐसे ऐसे, यहाँ पे शेयरिंग हो रही है, ठीक है। तो कुछ इस टाइप का बॉन्ड बनता है। चलो समझ आ गया होगा आपको। अब बात क्या है, ये बना क्यों रहे हैं, अभी भी क्वेश्चन का आंसर प्रॉपरली मिला नहीं। देखो इसलिए होता है कि स्टे जब भी कोई भी एटम कंबाइन करता है किसी अदर एटम के साथ, वो कोशिश करता है कि उसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाए। क्या बढ़ जाए, स्टेबिलिटी हो जाए, वो स्टेबल हो जाए, है ना, स्टेबिलिटी इंक्रीज होगी। जब भी एटम कंबाइन करेंगे, जब भी एटम कंबाइन करेंगे, ध्यान रखना एनर्जी जो है, अब चाहे वो हीट की फॉर्म में हो या किसी और फॉर्म में हो, वो होगी रिलीज, एनर्जी रिलीज होगी, ठीक है, छू मंतर गायब। एंड जब भी एनर्जी रिलीज होती है, देखो हीट की फॉर्म में नॉर्मली होगी, जो कि आपको यही पढ़ोगे आप, तो हम उस टाइप की रिएक्शन को क्या बोलते हैं, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। एक्सोथर्मिक रिएक्शन में क्या होता है, एनर्जी रिलीज होती है in the form of heat, तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगी जब भी एटम कंबाइन होंगे। कॉम्बिनेशन रिएक्शन में आपको पता ही है, है ना, ऐसा होगा। डिकम्पोजिशन रिएक्शन में हमें हीट देनी पड़ती है, ये आप क्लास टेंथ में पढ़ोगे, फिर भी आपको यहाँ बता दिया है मैंने। समझ आया कि नहीं आया? आ गया होगा। अच्छा अब थोड़ा सा मैं जूम इन कर लेता हूँ, ये डायग्राम है ना, यहाँ पे कुछ समझाना है आपको। देखो ये आपका, देखो हमने तो एज्यूम करी है ना शेप, एक्चुअली में थोड़ा ना मेरे को स्फीयर देखने को मिलेगा भाई, ये तो एक एज्यूमेबल बाउंड्री है, ये बाउंड्री आप टच करके देखोगे वैसे थोड़ी ना है, तो ऐसा ही होता है। ये आपका एक एटम है, एटम के अंदर ऐसे इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहे हैं, ये जो इलेक्ट्रॉन ऐसे रिवॉल्व कर रहे हैं, ये ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहे हैं, है ना। सेंटर में आपके प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन्स हैं। अच्छा, प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स को हम कंबाइन क्या बोलते हैं, हम बोलते हैं न्यूक्लियॉन्स। क्या बोलते हैं, न्यूक्लियॉन्स। क्या बोलते हैं, न्यूक्लियॉन्स, ठीक है। प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन को हम कंबाइन में क्या बोलते हैं, न्यूक्लियॉन्स बोलते हैं, ठीक है, लिख लेना, काम में आएगा। अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कैसे कर रहे हैं। देखो इनकी एक पर्टिकुलर ऑर्बिट है, सबसे पास से काउंट करते हैं, जैसे न्यूक्लियस है सबसे पास का जो ऑर्बिट होगा उसमें मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं एंड मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन भरने होते हैं इलेक्ट्रॉन को, वो उसकी सरदर्दी कैसे भरेगा, चाहे वो बॉन्ड कैसा बना है, कोवलेंट बॉन्ड बना है, आयनिक बॉन्ड बना है, कैसा बॉन्ड बना है, वो एटम की सरदर्दी है, उस पर हम नहीं जाएंगे, वो आप केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ोगे जो कि क्लास टेंथ का टॉपिक है, ठीक है। तो ये रहा, दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं। अब मुझे कैसे पता चलेगा कि हर शेल में कितने इलेक्ट्रॉन भरने हैं, मैं बता देता हूं, चिंता मत करो। इसका एक फॉर्मूला है जो है, इसका फॉर्मूला है टू एन स्क्वायर। क्या है बच्चों, टू एन स्क्वायर, जहां पे एन क्या है, नंबर ऑफ शेल, ये क्या है, नंबर ऑफ शेल और ऑर्बिट। ये जो रिवॉल्व कर रहे हैं ना ऐसे ओवल, उसमें सर्कुलर और ओवल इसमें ऑर्बिट में ये है, ठीक है। तो ये क्या है, नंबर ऑफ शेल और ऑर्बिट, ठीक है। इसमें पुट करोगे तुम्हारा आंसर आ जाएगा। जैसे फर्स्ट शेल है तो एन क्या हो जाएगा, वन, वन का स्क्वायर वन, तो टू इंटू वन टू आ जाएगा। सेकंड निकालोगे, थर्ड निकाल लोगे, ठीक है बच्चों। तो ये है इतना। तो बच्चों आज के lecture में इतना ही। एटम के बारे में आपके लेवल पे जितना होना चाहिए मैंने वो भी बता दिया, आपको एक्स्ट्रा भी बता दिया। मिलते हैं अगले lecture में, तब तक के लिए अपने नोट्स बना लो, सारे काम कर लो। धन्यवाद।